सबसे पहले सबसे पहले मैं पूछना चाहती हूं Acharya Pramod Krishnam जी आपसे, आज जो दृश्य देखा, अब इस पर मैं पूछना चाहूंगी, सस्पेंशन की वजह से अगर विपक्ष इस तरह से सभापति का अपमान करे, इस तरह से मिमिक्री करे, तो आप इसको क्या कहेंगे? नहले पे दहला। और क्या यही हम अगली पीढ़ियों के लिए सीख छोड़े जा रहे हैं कि किस तरह से हम संसद को आगे बढ़ा रहे हैं और टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी की रक्षा कर रहे हैं?
नाविका जी, पूरे देश के अंदर अगर आप किसी से भी पूछेंगे वो ये कहेगा कि संसद जो है वो लोकतंत्र का मंदिर है। दूसरा, देश की जनता जो सांसदों को चुनती है वो किस लिए चुनती है? वो इसलिए चुनती है कि उनके भविष्य का फैसला होगा और उनके भविष्य से भारत का भविष्य निर्धारित होगा। वो डिस्कशन चाहती है, वो डिबेट चाहती है, लॉजिकल डिबेट चाहती है। मैंने बहुत लोगों से बात करी है, दुकानदारों से बात करी, किसानों से बात करी, स्टूडेंट्स से बात करी, सबसे बात करी, अमीर गरीब, अगड़ा पिछड़ा, गोला गोरा काला, किसी से भी किसी ने मुझे ये नहीं कहा कि संसद में हुड़दंग होना चाहिए। मुझे किसी ने नहीं कहा कि संसद के अंदर गुंडई होनी चाहिए। मुझे किसी ने नहीं कहा संसद में गाली गलौच होनी चाहिए। सबने कहा कि ये देश का नुकसान हो रहा है, ये ठीक नहीं है। अब सवाल उठता है कि संसद लोकतंत्र का मंदिर है तो संसद की मर्यादा है, और संसद की मर्यादा को तार तार करने का अधिकार, हक किसी को नहीं दिया जा सकता। भारत के राष्ट्रपति, भारत के उपराष्ट्रपति या lok sabha के स्पीकर, rajya sabha के सभापति, ये ये बड़े गरिमा और मर्यादा वाले पद हैं। इनकी मजाक बनाना, इनकी तौहीन करना, इनकी बेइज्जती करना पक्ष विपक्ष का विषय नहीं है। आज इनकी सरकार है बीजेपी की, कल हमारी हो सकती है। तो क्या ये एक स्वस्थ लोकतंत्र के लिए ये ठीक है, देश के लिए ठीक है? मुझे लगता है ये दुर्भाग्यपूर्ण है। This is most unfortunate for our democracy, this is most unfortunate for our country. और ये गलत है, मैं इसको गलत मानता हूं। TMC के सांसद, उन्होंने जिस तरह का व्यवहार किया, देश के उपराष्ट्रपति का मजाक मनाया, ये गलत है। देश की संसद में आपको इसलिए थोड़ी भेजा कि आप वहां नौटंकी करेंगे, जोकर, एक जो जोकर जैसा व्यवहार करेंगे, चाहे वो किसी पार्टी के सांसद हैं। अगर बीजेपी के सांसद होते मैं उनका भी विरोध करता। बीजेपी के सांसद ने बहुजन समाज पार्टी के सांसद दानिश अली के खिलाफ जो पार्लियामेंट में भाषा का प्रयोग किया था, मैंने उसका भी विरोध किया।
लेकिन सवाल इस बात का है कि जो आज हुआ है ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। ये देश के उपराष्ट्रपति का अपमान नहीं है, ये पूरी संसद का अपमान है। पूरे देश के लोकतंत्र का सर शर्म से झुक गया है। और अनफॉर्चुनेटली वो पार्टी, मैं तो कहता हूं ममता दीदी से, मैं तो ममता दीदी से कहता हूं, मैं पांच सेकंड, पांच सेकंड नाविका जी, पांच सेकंड, सिर्फ पांच सेकंड, सिर्फ पांच, सिर्फ पांच सेकंड, सिर्फ पांच सेकंड, सिर्फ पांच सेकंड, सिर्फ पांच सेकंड,
श्याम सुंदर यादव जी, अब मैं आपसे भी पूछूँगी, मैं आपसे पूछूँगी, मैं मैं आचार्य जी आ रही हूं आपके पास से, लेकिन श्याम सुंदर यादव जी, आप आप lok sabha के सांसद हैं। जी आचार्य जी,
सिर्फ पांच सेकंड। मैं मैं TMC की चेयरपर्सन, उनकी जो अध्यक्ष हैं, उनसे मांग करता हूं कि इस तरह के सांसद को खुद ही निलंबित कर दें TMC से। देश बड़ा है, सियासत छोटी है, पार्टी छोटी होती है। जब हम परिवार में होते हैं तो व्यक्ति छोटा हो जाता है, जब समाज में होते हैं तो परिवार छोटा हो जाता है, और जब पार्टी होती है तो समाज से बड़ी होती है, और जब देश की बात आती है तो पार्टी छोटी हो जाती है। ममता जी को ऐसे बेहुदा वाहियात हरकतें करने वाले, इनको कहिए नौटंकी में जाइए, बिग बॉस में जाइए, वहां नाचिएगा, कूदिएगा, भौंडापन दिखाइएगा।
राहुल गांधी जी के बारे में आप कुछ कहेंगे आचार्य जी? आचार्य जी, आप राहुल गांधी जी के बारे में कुछ कहेंगे? वो तो जेब से मोबाइल फोन निकालकर वीडियो बना रहे थे, ऐसा कम से कम तस्वीरों से लग रहा है, और बीजेपी का ऐसा कहना भी है।
देखिए, मुझे नहीं लगता कि राहुल गांधी जी उपराष्ट्रपति जी का अपमान कर रहे हैं या उनकी तौहीन कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने जो किया है मैंने वो ज़्यादा अभी देखा भी नहीं है। आपने बताया तो मैं इस पर मैं देखूंगा गौर से उस वीडियो को, लेकिन मैं राहुल गांधी जी को जानता हूं, वो किसी का अपमान नहीं करना चाहते, वो किसी की तौहीन नहीं करना चाहते।
सु, सुधांशु त्रिवेदी जी, सुधांशु त्रिवेदी जी, 141 सांसदों का निलंबन, क्या ये इसकी प्रतिक्रिया है? लक्ष्मण रेखा किसने तोड़ी? ये सारे सवाल आज पब्लिक में गूंज रहे हैं, आप क्या जवाब देंगे?
देखिए, जो कुछ संसद में विगत दो तीन वर्षों से चल रहा है वो दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है। पहले तो संसद के, मैं इस पूरी घटनाक्रम की पृष्ठभूमि बता रहा हूं। ऐसा नहीं कि सभापति ने या दोनों स्पीकर्स ने और चेयरमैन ने अचानक निर्णय ले लिया है। आप याद करिए, पिछले दो तीन वर्षों से स्थिति यह है कि जब संसद का सत्र शुरू होने वाला होता था, विदेश में कोई एक रिपोर्ट छपती थी और उसके बाद बवाल होना शुरू होता था। भारत के संसदीय इतिहास में ऐसा आपने कितनी बार उदाहरण देखा है कि तख्तियां लिए हुए लोग अंदर वेल में, और इतना नहीं, चेयर के ऊपर किताब फेंकते हुए, वहां पर महासचिव की टेबल के ऊपर खड़े होकर नृत्य करते हुए, माइक तोड़ते हुए, और हरिवंश जी ने उपसभापति के रूप में लिख के भेजा था कि हमारे ऊपर हिंसक हमला किया गया। और अभी इस सत्र में क्या हुआ, derek o'brien TMC के फ्लोर लीडर हैं, उनसे कहा गया कि उनको नेम किया चेयरमैन ने और कहा कि आप सदन छोड़कर चले जाएं, नहीं गए। हो सकता है ऐसे उदाहरण रहे हों, मगर सोचिए उन्होंने हाउस को स्थगित किया, एडजॉर्न किया और कहा कि लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन मुझसे आकर चैम्बर में मिले ताकि हम लोग बातचीत करके कोई रास्ता निकाल सके। और नेता प्रतिपक्ष ने जाने से मना कर दिया।
कि हम नहीं आएंगे। अरे भाई अकेले में बात करने में क्या था, तीन ही लोग थे, वहां तो कोई नारेबाजी नहीं होनी थी, वहां तो बैठ के बात होनी थी। तो मैं पूछना चाहता हूं हमारे विपक्षी लोगों से कि यदि आपकी पार्टी का अध्यक्ष आपसे कहे कि आप कमरे के बाहर चले जाइए, जो जाने से इनकार कर दे, फिर कहे अच्छा मुझसे आके मेरे कमरे में अकेले मिल लीजिए, और वो ये ऐलानिया कहे मैं नहीं आऊंगा, अब उसके बाद आपके अनुसार उसमें क्या कार्रवाई होनी चाहिए यह बता दें। और उसके बाद उपराष्ट्रपति की इस ढंग की जोकरई करने का प्रयास किया जा रहा है, इसका अर्थ हो जाता है कि आप कॉमेडी सर्कस बना रहे हैं। और ऐसा नहीं कि पहली बार हो रहा है, राहुल गांधी जी चलते हुए फ्लाइंग किस जैसा देते हुए दिखा चुके हैं, एक सत्र में प्रधानमंत्री जी के गले पड़कर अपनी सीट पर बैठ के आंख मार के दिखा चुके हैं। तो भाई, और दूसरा मैं दर्शकों से यह भी कहना चाहता हूं, जो सांसद ये कर रहा है इसका अर्थ यह हो गया कि उसका ध्यान कहां रहता है संसद में, मुद्दे पे नहीं रहता। इसका अर्थ हुआ, इसका अर्थ हो गया उनका ध्यान केवल भावभंगिमा पे रहता है। इसका मतलब जो मुख्य विषय है जिसके लिए उनको चुनकर सदन में भेजा गया है, उस विषय के ऊपर उनका ध्यान नहीं रहता है और फालतू की चीजों की तरफ ध्यान रहता है। और मैं पुनः कहना चाहता हूं, विपक्ष ये कहता है ना कि मुद्दे की बात हमको अंदर नहीं करने दी गई, जिस जगह का यह दृश्य दिखाया जा रहा नाविका जी, उसके बाहर स्ट्रिप लगी है, उधर मीडिया खड़ा रहता था। ये बाहर आते और कहते कि हां भाई, हम महंगाई का मुद्दा, बेरोजगारी का मुद्दा, फलाने का मुद्दा हम ये उठाना चाहते थे, ये आंकड़े, ये फैक्ट है। आज निर्मला सीतारमन जी ने हम लोगों को बताया है, लगातार तीन वर्ष से भारत सबसे तेजी से बढ़ती हुई अर्थव्यवस्था है, मगर वो तो नहीं किया, आकर ये भद्दी नौटंकी करनी शुरू कर दी। इससे यह साफ हो जाता है कि विपक्ष ने अब यह ठान लिया है कि संसदीय लोकतंत्र की गरिमा को तार तार करना है। और यह सिर्फ इस सत्र का विषय नहीं था, यह विगत आधा दर्जन पार्लियामेंट सेशंस के साथ यह चल रहा है। इसलिए मजबूरी में, विवशता के साथ उपराष्ट्रपति जी ने यह शब्द बोला था, in deep anguish and pain I am taking the decision. मैं बहुत क्षुब्धता के साथ और पीड़ा के साथ यह निर्णय ले रहा हूं। मगर और आज भी मैं कहना चाहता हूं, यदि अपने इस ढंग के भद्दे आचरण के लिए यह सांसद माफी मांग ले तो इस स्थिति पुनः बहाल हो सकती है।